आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे GNWL waiting ticket के ऑटोमेटिक कैंसिलेशन चार्जेस के बारे में, यानी कि आपकी जो GNWL की वेटिंग है अगर कंफर्म नहीं हो पाई तो अगर वो खुद से कैंसिल होगी तो रेलवे आपके ऊपर कितने चार्जेस लगाएगा, कितनी पेनाल्टी कह लीजिए लगाएगा और आपको रिफंड जो है कब, कैसे, कहाँ पे मिलेगा, बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूँ। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, लाइक सब्सक्राइब करने के लिए नहीं कह रहा हूँ। इस वीडियो में मैं जो भी डिस्कशन करने वाला हूँ सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन टिकट को लेकर करने वाला हूँ। काउंटर टिकट के यहाँ पे कोई भी सिनेरियो मत देख लीजिएगा, क्योंकि काउंटर टिकट कभी भी अपने से तो कैंसिल होगी नहीं, उसको आपको वहाँ पे रेलवे के काउंटर पे ही जाके कैंसिल कराना पड़ेगा। तो मेक श्योर करके इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। जो भी हम लोग कैलकुलेशन करेंगे, जो भी मैं आपको रूल्स बताऊंगा, सभी आपके ऑनलाइन waiting ticket पे अप्लाई होंगे। आइए चलिए शुरू करते हैं। तो बात हम लोग करें सबसे पहले नियम के बारे में। तो अगर आपके पास कोई भी एक GNWL की वेटिंग वाली टिकट थी, चार्ट बनने के बाद वो कंफर्म ना हो करके अगर RAC में आके रुक जाती है तो ऐसी कंडीशन में रेलवे आपकी उस RAC के टिकट को ऑटोमेटिकली कैंसिल नहीं करता है। आप अपने उस RAC की टिकट के साथ यात्रा कर सकते हैं, आपको वहां पे रेलवे सीट भी प्रोवाइड करेगा। सीट कौन सी प्रोवाइड करेगा, आप जिस भी क्लास में अपनी टिकट को बुक किए होंगे उसी क्लास की जो भी साइड लोअर वाली सीट होती है उसकी आधी सीट आपको प्रोवाइड करा दी जाती है और बाकी आधी सीट पे कोई दूसरा पैसेंजर हो सकता है, या फिर अगर आपने दो टिकट बुक की होगी तो हो सकता है आपके साथ वाला ही पैसेंजर हो जाए। मतलब आप अपने उस RAC के टिकट के साथ यात्रा कर सकते हैं, हाफ सीट आपको मिलेगी। ऑटोमेटिक कैंसिलेशन आपके RAC की सीट का वहां पे नहीं होगा। अब हम लोग समझते हैं रेलवे के दूसरे नियम के बारे में। तो रेलवे का दूसरा नियम ये कहता है कि अगर आपकी कोई भी टिकट पार्शियली कंफर्म हो जाती है तो ऐसी कंडीशन में जो भी टिकटें वेटिंग में रुकी रह जाएंगी, रेलवे उनको ऑटोमेटिकली कैंसिल नहीं करेगा और नहीं आपका रिफंड प्रोसेस करेगा। थोड़ा सा इसको मैं आसान भाषा में आपको समझाता हूँ। मान लीजिए कि आपने तीन टिकट बुक कर रखी हैं, दो टिकट कंफर्म हो गई, एक वेटिंग में रुकी रह गई, तो रेलवे इस वेटिंग वाली टिकट को ऑटोमेटिकली कैंसिल नहीं करेगा, ना ही आपका रिफंड प्रोसेस करेगा। तो अगर आपको इस वेटिंग वाली टिकट का रिफंड चाहिए तो ऑटोमेटिक कैंसिलेशन का वेट मत करिए। दस साल भी वेट करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली कैंसिल नहीं होगी, ना ही आपको रिफंड आएगा। रिफंड लेने के लिए आपको इसको टीडीआर फाइल करा के कैंसिल करना पड़ेगा, तभी आपका जो रिफंड है आपको देखने को मिल पाएगा। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता दूं, अगर आपकी टिकट भले ही ये ऑनलाइन वाली है लेकिन अगर ये वेटिंग में रुकी रह गई, अगर एक ही पीएनआर पे ये तीनों टिकट बुकड रहती हैं तो ऐसी कंडीशन में आप अपनी इस वेटिंग वाली टिकट के साथ भी ट्रेवल कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत की बात वहां पे नहीं है। ये यहाँ पे ऑनलाइन waiting ticket अलाउ होगा क्योंकि ये एक साथ एक ग्रुप में बुक है। अभी हम लोग बढ़ते हैं रेलवे के तीसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो रेलवे का तीसरा नियम ये कहता है कि अगर आपने कोई भी एक GNWL waiting की टिकट बुक की है, अगर चार्ट बनने के बाद भी वो पूरी की पूरी फुल्ली वेट लिस्टेड रह जाती है, कहने का मतलब अगर आपने एक टिकट बुक की है वो वेटिंग में रुकी रह गई, दो आपने टिकट बुक की है दोनों की दोनों वेटिंग में रुक गई, या फिर तीन आपने बुक की थी तीनों की तीनों वेटिंग में रुक गई, कहने का मतलब जितनी भी टिकट्स आपने बुक की हैं सभी की सभी अगर वेटिंग में रुकी रह गई तो रेलवे ऐसी कंडीशन में आपकी उस ऑनलाइन waiting ticket को जो कि GNWL वाली है उसको जो रेलवे ऑटोमेटिकली कैंसिल कर देता है और आपका पैसा तीन से लेके पाँच वर्किंग डेज में बैक टू सोर्स अकाउंट में रिफंड कर देता है। यहीं पे मैंने एक वर्ड यूज़ किया है, तीन से लेके पाँच वर्किंग डेज। तो वर्किंग डेज कहने का मतलब ये होता है कि जहाँ पे भी बैंक खुले होते हैं, जैसे संडे को बैंक नहीं खुला रहेगा, कोई भी नेशनल हॉलीडे पड़ गया वहाँ पे बैंक नहीं खुला रहेगा, तो तीन से लेके पाँच वर्किंग डेज जब भी बैंक खुले होते हैं, तीन से लेके पाँच वर्किंग डेज में आपने पेमेंट जहाँ से भी किया होगा आपका पेमेंट वहाँ पे पहुँच जाएगा। अब मुद्दा ये निकल करके आता है कि जब रिफंड आएगा तो कितने चार्जेस कट होंगे, यानी कि आपको कितना जो रिफंड है वो मिलेगा। तो अगर आपने जो बुक की होगी स्लीपर क्लास की कोई भी एक GNWL waiting वाली टिकट, तो जब रेलवे उसको ऑटोमेटिकली कैंसिल करेगा तो आपके ऊपर रेलवे सिक्सटी रुपीज पर पैसेंजर के हिसाब से चार्ज लगाएगा। बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, ये जो चार्ज है पर पैसेंजर के हिसाब से है, यानी कि अगर आपने दो लोगों की टिकट बुक की होगी तो हर एक लोग से यहाँ पे साठ साठ रुपये का चार्ज कटेगा और जो भी मैंने आपको बताया है रिफंड का प्रोसेस, वैसे ही आपको जो रिफंड है वो मिल जाएगा। अभी बात आती है कि अगर आपने कोई भी एक एसी की क्लास की टिकट बुक की है, let suppose first AC, second AC, third AC, third AC को नामी या फिर चेयर कार, मतलब कोई भी आपने एक एसी की क्लास की टिकट बुक की है, जब वो ऑटोमेटिकली कैंसिल होगी तो रेलवे आपके ऊपर सिक्सटी रुपीज़ प्लस जीएसटी पर पैसेंजर के हिसाब से चार्ज लगाएगी और उसके बाद आपका जो भी पैसा होगा बैक टू सोर्स अकाउंट में तीन से लेकर पाँच वर्किंग डेज में आपको रिफंड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों यही था टोटल सिनेरियो GNWL की वेटिंग के ऑटोमेटिक कैंसिलेशन चार्जेस को लेकर के। वीडियो पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मन में कोई डाउट उठ के आ रहा होगा तो कमेंट करके मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं आपसे मिल जाऊंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।